तो यार अगर आप लोग भी सोचे अपने इंस्टाग्राम पे पेश चुरू करने का तो यह वीडियो आप ही के लिए इस वीडियो में बताऊंगा अपने परसिनल एक्स्प्रियेंस से अपने टिप्स और कुछ ट्रिक्स जिससे आप अपने पेश को सुरू कर सकते हो इस और देरे देरे में वीडियो अपडेट करके आपको डेगुलर अपडेट देता रहूंगा कि कैसे आप अपने पेश को एक अलग लेवल पर लेके जा सकते हो तो आपको इस वीडियो को पूरा आखरी तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही करना क्योंकि सब अब लगाए तो वीडियो आगे बढ़ेगी नहीं लो चैनल को आपको करना है सब्सक्राइब बेल आइकन को दबाना है वीडियो को लाइक करना अगर पसंद आगी तो और कमेंट करके अपने पेश का यूजर नेम लिखना है जो आप सुरू करोगे और मैं भी आपके मेमस देखनापकवह अनले टो आप मेमीम सुरू कर सकते हैं और आपको फोटोग्राफी बसन्द नो फूर突 पर शुरू कर सकते हैं वीडियोग्राफी पशन निच होते हैं तो आप मेंदेखें किस चीज में आप पोस्ट डाल सकते हैं जिसीज में आप डेली पोस्ट डाल सकते हो और बोर नहीं हो वही पेज आप चूज की जएगा और अगर आपका उसीज में इंट्रेस्ट रहेगा तो आपको अच्छी ग्रोथ भी मिलेगी अब हमारा दूसरा पॉइंट क्रिएट यूनिक यूजर नेम मतलब जो आप यूजर नेम डालते हो इस्टाग्राम में वह एक दम यूणिक डोड़ो मतलब सबसे पहले आप जाओ अपने इंस्टाग्राम में और वहां पर जो सर्च वाला उप्सन होता है उसमें आप सर्च क करेंगे तो आपका पेज नीचे रहएगा क्योंकि आपका पेज बाज़गे रहेगा जिससे और लोग पहले की रिया देखलेंगे उन को देखना होगा और आपका पीजिश कर देंगे तो एक ऐसा नेम क्यों सर्च में करें तो वह टॉफ याए अग्च दूर स्थे हरांोट वर्क टो करना प्रें प्रेश पीसर नाम or दोनों उज़र नेम और नेम अलग-लग, और स्पेस होता है था यूजष नियुक रखना और ऐसा भी मत रखना यार का है तो आपको क्या करना है आपको एक ऐसा यूजर नेम चूज करना है जो इंस्टाग्राम पे हो भी ना और थोड़ा यूनिक भी हो तो वो यूजर नेम को सर्च करके और उससे अपना पेज आपको बना लेना है हमारा तीसरा पॉइंट राइट यूनिक भाई अब जो हमारे इंस्टाग्रम का भाई होता है उसको बहुत लोग हलके में लेते हैं कि आपको इसको हलके में नहीं लेना है बाई मतलब बायो गराफी मतलब कोई भी यूजर आपकी पेज़ पर आएगा तो सबसे पहले आपका किस चीप से दिलेट है तो आप मंसमें जितनी भी आप जिस तरीके की मीम डालते हो अगर में मिंख्यों होते हैं तो आप और होठें बॉटीन-प्लस तो जिससे यह यू आएगा उसका ताइम भीश्ट होगा तो अगर इसको फिर और उसको वो चीज नहीं मिली जिसके लिए था तो उसको थोड़ा सा गुस्सा आएगा और इससे आपके पेज का बैड इंप्रेशन पड़ेगा उसके उपर पहले से मेंशन कर दोगे कि आपके पेज पर किस किस रेटेट कंटेंट आता है तो वहां पर लेगा अगर उसको उ किस चीज से रेलेटेड है और आपके पेज पर क्या क्या है अगरा चौथा पॉइंट यूज एनी एट्रेक्टेड डी जो डीपी होता है यानि डिस्प्ले पिच्चर जो प्रोफाइल पिच्चर होता इंस्टाग्राम का वह आपको एक यूनीक सा रखना है मतलब मैं होगा जो डिस्प्ले पिच्चर होगी वह भी आपको एक दम यूनीक रखना है मलीज आपके पेज के नाम से सर्च किया उसने वहां पर उसको जो डीपी देख वो अदम यूनीक डीपी दिखे जिससे वह क्लिक करने पर मजबूर हो जाए आपके प्रोफाइल पर वहारा प कर सकते हैं अपको बburg Verantwort कर सकते हैं तो एक दम मेंटेन रहेंगे तो इंस्टाग्राम को भीकि हैं ये अपने पेज पर महनत कर रहा है तो वह भी आपको धीर धीर रीच देना शुरू कर देगा आपकी पोस्ट पे तो इसलिए जो आपके पोस्ट है उसकी गोल सेट कर लो कि आपको एक दिन में कितने पोस्ट डाल ले हैं हमारा सिक्स पॉइंट तो आपने अपना पेज बना लिया सारी चीजे कल लिए पोस्ट गोल भी सट कर लिए अब आपको क्या करना है अपके निच वाले पेज़ें उनको फॉलो करना सुरू करना है क्योंकि आप उनको फॉलो करोगे तो उनके पहले से फॉलोर सुंगे तो आ experience आता रहेगा इसको सब को देखके तो आपको क्या करना है आपके जो सिमलर नीच की पेज़ेस हैं उनको आपको फॉलो करके रखना है तो आपको उनकी पोस्ट को रेगुलर चेक करते रहना है देखते रहना है कि हाँ इसकी पेज़ पर क्या पसंद कर रहे है किस पोस्ट पे यह भी बहुत इंपॉटेंट पॉइंट हमारा आपको मिनिमम एक दिन में दो इस्टोरी तो अप्लोड करने ही करनी आपके जो प्रोफाइल पिचर पे वो जो सरकील वाला एकन होता है रेड गलर का इस्टोरी वाला वो हमेशा रहना चाहिए क्योंकि उससे एक अच्छा आपने सारी चीजे फॉलो कर ली जितना मैंने बताए 7 पॉइंट तक आपने पेज बना लिया निच रख लिया अपना यूजर नेम अच्छा सा रख लिया डीपी अच्छी से लगा ली बायो अट्रेक्टिव लिए सारी चीजे अपने सेट कर ली अब आपको क्या करना है तो कि अब आपको आपके सिमिलर पैजस यह से जिसमिलर नीच के पेजस इंद उन को आपको फॉलो करना है और जो उनके फॉल्र इसने को निव करते होो भी निव सकता है तो हो जो अपने पेज़ पे content डालेगा उसमें जिस लोगों ने उसके news को like किया उनको जाके आपको follow करना इससे क्या होगा जब भी आप उनको follow करोगी वह आपके profile visit करेंगे और देखेंगे कि आपके page पेज़ पेज़ का परता है एक post में तो आपको 30 के 30 पूरे लिखने हैं और caption आपको बड़ा सा लिखना है ताकि वह जो रीड मोल आपसे लिखना है और आपके पेज़ थोड़ी देर तक रुखना है और कुछ ऐसा लिखना है कि मतलब थोड़ी देर तक बंदा वहां पर रुक के पढ़े जिससे अपलोड कर लिजेगा उसके बाद follow for follow सुरू करिएगा तो बंदा आएगा विजिट करेगा चला जाएगा क्योंकि कुछ रहेगा नहीं आपके पेच पे तो 30-40 पोस्ट आप कर लिजेगा इससे बंदा आपके पेच पर थोड़ी देर रुक कि आपके सारे contents देखे उसके बाद follow for follow सुरू करिएगा 34 पोस्ट के बाद मैंने एक मीम पर सुरू किया था मैंने अपने मीम कुछ बनाया थे कुछ फेस्बुक और सारे मतलब जो अलग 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 social media platform होते हैं वहां से मैंने मीम्स उठा के पोस्ट करना सुरू किया था और अभी मेरे पेच पे करेंट आप देख सकते हो और मैं आगे भी ऐसा ही कंटेंट बनाऊंगा इंस्टाराम से लेटेट इस समय में नोटिस कर रहा हूं कि social media पे जो यूजर है बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं और जिससे टिक टॉक है तो टिक टॉक पर कोई किसी ने वीडियो मनाई उसकी वीडियो बा या फिर अलग अलग social media platform के जैसे यूजर बेस बढ़ रहा है तो मतलब एक दूसरे यूजर यहां वहां जा आ रहे हैं तो अगर आप लोग भी इंस्टाग्राम पे पेश सुरू करने का सूच रहे हैं तो यार सोच क्यो रहे हो यह सारे points को follow करो और पेश जल्दी से सुरू करूंगा वह तुमको भी बताता होंगा तुम भी apply करना यार अच्छे से अपना पेश सुरू करो और यार अच्छे growth मिल जाती हैं तो उसके बाद फिर कुछ करने के ज़्यादा जरूत नहीं होती है फिर भी मैं तुम्हें बताऊंगा सारी चीजें और यार मैं क्या सूच 100 followers का फिर 500 फिर 1000 अच्छे से दिर दिर अपना गोल बढ़ाते जाएंगे तो जो जो चीजे मैं face करूंगा उन सारी जो को मैं उस वीडियो में बताऊंगा तो अगर आप लोग चाहते हो कि मैं सीरीज को सुरू करूं तो कमेंट करके बताओ मुझे बता चले कि कि कितने आप मुझे फॉलो कर सकते हो मुझे फॉलो करो यार और अगर अभी तक आप लोगो ने किया तो करके रहो यार मेरे चलो को सब्सक्राइब कर जो बगल में घंटा तना इसको दबा के ओल कर लो क्योंकि अब तो आल वाला जहट भी आ गया है तो वह को आल करना पड़ेगा कि मैं कोई वीडियो एलन दो को आपको नाटिफिकेशन मिले उस वीडियो की तो मैं मिलता आपको एक नहीं और एक्साइटिंग वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरा हैं एंड बाई